Good morning guys, welcome to Vidya24. So guys, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे class9th बायोलॉजी का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। चैप्टर है उत्तक, ठीक है, टिश्यू चैप्टर है और ये पार्ट टू है। तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं पार्ट टू यानी कि twenty number one. Question number twenty one क्या है? ऑस्टियोब्लास्ट कोशिकाएं, ऑस्टियोब्लास्ट कोशिकाएं पाई जाती है। तो ऑस्टियोब्लास्ट कोशिकाएं कहाँ पाई जाती है? क्यूब, क्यूबाइडल एपिथेलियम में या उपास्थि में, एपी एडिपोज ऊतक में या फिर अस्थि में। उपास्थि, अस्थि, एडिपोज या क्यूबाइडल, क्या होगा इसका सही आंसर? 21 का राइट आंसर क्या होने वाला है? ठीक है, 21 का राइट आंसर होगा अस्थि में। ठीक है, ऑस्टियोब्लास्ट कोशिकाएं जो है वह हड्डियों में पाया जाता है, अस्थियों में पाए जाते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 22, इनमें से कौन ऐसा सरल यांत्रिक ऊतक है जिसमें लिग्निन नहीं पाया जाता है? लिग्निन नहीं पाया जाता है। ठीक है, सरल, सरल यांत्रिक ऊतक जिसमें लिग्निन नहीं पाया जाता है, पेरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा या कोलेनकाइमा। तो क्लोर सॉरी क्लोरेनकाइमा, कोलेनकाइमा, क्लोरेनकाइमा, पेरेन्काइमा या स्क्लेरेन्काइमा। तो 22 का राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर बी यानी कि कोलेनकाइमा। ठीक है, कोलेनकाइमा इसका राइट आंसर होगा। आप लोग को क्या करना है, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट जुड़े और जितने भी क्वेश्चन है सबको नोट डाउन करना, क्योंकि 2022 से रिलेटेड क्वेश्चन है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ऐसा क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किया गया है जो कि प्रत्येक एग्जाम में देखे गए हैं। चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 है, पौधे में सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? पेरेन्काइमा, स्क्लारिड्स, पेरेनल, ये काम्पेनियल, काम्पेनियल सेल या फिर रेशे फाइबर। तो क्या होगा इसका सही आंसर? 23 का राइट आंसर होना चाहिए रेशे फाइबर, जो कि सबसे लंबी कोशिका है, फाइबर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24, कार्क में सबसे जमाव के कारण, किसके जमाव के कारण अतिरिक्त सुरक्षा उत्पन्न होती है? कार्क में किसके जमाव के कारण अतिरिक्त सुरक्षा उत्पन्न होती है? तो सुबेरिन, लिग्निन, रेजिन या टैनिन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सुबेरिन। ऑप्शन नंबर ए जो होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 25। तो क्वेश्चन नंबर 25 है, कार्क कैम्बियम, कार्क कैम्बियम का उदाहरण है क्या? पार्श्व विभज्योतक, शीर्षस्थ विभज्योतक, इंटरकैलरी विभज्योतक या फिर प्राथमिक विभज्योतक। क्या होगा 25 का राइट आंसर?
तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होना चाहिए पार्श्व विभज्योतक। ऑप्शन नंबर ए जो होगा इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, इनमें से किन पौधों में अरेंकाइमा पाया जाता है? अरेनकाइमा पाया जाता है इनमें से किस पौधे में? तो मरुभूमि में पाए जाने वाले पौधे, मरुभूमि यानी कि मरुस्थल, चट्टानों में पाए जाने वाले पौधे, लवणयुक्त वातावरण में पाए जाने वाले पौधे, लवणयुक्त यानी नमक वाले युक्त, ठीक है ना, या फिर जल में पलवन करने वाले पौधे। तो क्या होगा इसका सही आंसर? अरेनकाइमा पाया जाता है किस पौधे में? तो जल में पलवन करने वाले पौधे में अरेनकाइमा पाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, question number twenty seven. Question में ट्वेंटी सेवन है, सह कोशिकाएं पाई जाती है। सह कोशिकाएं किसमें पाई जाती है? फ्लोएम में, जाइलम में, मृदु उत्तक में या दृढ़ उत्तक में। ट्वेंटी सेवन का राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन में ट्वेंटी सेवन का सही आंसर होने वाला ऑप्शन नंबर ए यानी कि फ्लोएम। अच्छा, फ्लोएम का वर्क क्या है? तो हर एक पौधे में भोजन को ट्रांसफ़र करवाना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, कार्क कोशिकाओं में पाया जाता है क्या? तो लैक्टेज, सेलुलोज, सुबरीन या लिग्निन, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का ट्वेंटी नंबर एट का राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर सी यानी कि सुबरीन। कार्क कोशिकाओं में क्या पाया जाता है? तो सुबरीन पाया जाता है। Next question, question number twenty nine, उपास्थियों में कौन सी कोशिका पाई जाती है? तो ऑस्टियोक्लाइटस या एरिथ्रोसाइटस, लिम्फोसाइटस या फिर ऑप्शन नंबर डी जो है कार कार्डियोसाइटस, ठीक है, कार्डियोसाइटस। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होने वाला है? ट्वेंटी नाइन, उपास्थि में कौन सी कोशिका पाई जाती है? तो लिम्फोसाइट्स, ठीक है, लिम्फोसाइट्स इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी जो होगा इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन थर्टी, क्वेश्चन नंबर थर्टी है, रक्त प्लाज्मा से फाइब्रिनोजिन की निकासन के बाद क्या बनता है? रक्त के प्लाज्मा में से अगर फाइब्रिनोजिन को निकाल दिया जाता है तो क्या बनता है? लिम्फ बनता है, सीरम बनता है, सीबम बनता है या क्लाज्म बनता है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होना चाहिए सीरम, ठीक है, सीरम। अगर रक्त के प्लाज्मा में से फाइब्रिनोजन नाम का पिगमेंट को निकाल दिया जाएगा तो वो सीरम बन जाता है, ठीक है, सीरम बनता है। चलिए, तो एक प्रकार के सीरम का एक प्रोसेस है, सीरम कैसे बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं thirty one, question number thirty one है, इनमें से कौन एक रक्त कोशिका है?
एरिथ्रोसाइट, लिम्फोसाइट, प्रामोसाइट या फिर इनमें से सभी। ठीक है, तो क्या होगा? सॉरी, थ्रोम्बोसाइट या फिर इनमें से सभी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए थ्रोम्बोसाइट। एक रक्त कोशिका जो होता है वो थ्रोम्बोसाइट होता है। ठीक है, थ्रोम्बोसाइट एक रक्त कोशिका होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, तो ट्रेकिया और अंधवाहिनी, सॉरी अंधवाहिनी नहीं होगा, ये थर्टी टू का जो राइट क्वेश्चन है वह अच्छा अंडवाहिनी है। ट्रेकिया, एक क्वेश्चन दिख नहीं रहा बट जो हम बोल रहे हैं उसको नोट डाउन करना है। ठीक है, ट्रेकिया और अंडवाहिनी में पाए जाने वाले ऊतक, ट्रेकिया और अंडवाहिनी में पाए जाने वाले ऊतक क्या है? तो ए नंबर है घनाकार एपिथेलियम। ठीक है, घनाकार एपिथेलियम। बी नंबर है पश्चिमल एपिथेलियम। सी नंबर है वशीय सॉरी उपास्थि, और ये हम लोग पढ़ रहे हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, वशीय उत्तक या फिर कंकाल उत्तक। फिर से ऑप्शन देख लेते हैं, घनाकार एपिथेलियम, पश्चिमल एपिथेलियम, वशीय उत्तक या फिर कंकाल उत्तक। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा पश्चिमल एपिथेलियम। ठीक है, ट्रेकिया और अंडवाहिनी में पाए जाने वाले उत्तक जो है वो पश्चिमल एपिथेलियम है। अगला question thirty three, question number thirty three जो है वो एक्चुअल में है कि कॉन्ड्रियोब्लास्ट कोशिकाएं किस उत्तक में पाई जाती है? कॉन्ड्रियोब्लास्ट कोशिकाएं किस उत्तक में पाए जाते हैं? तो दृढ़ उत्तक, अस्थि, उपास्थि या रक्त। दृढ़ उत्तक, अस्थि, उपास्थि या रक्त। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का राइट आंसर होने वाला है उपास्थि। क्या होगा? उपास्थि। अगला क्वेश्चन, हमारे कान, नाक उपास्थि से बने हुए हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है कि जिस मृदुतक की कोशिकाओं में, जिस मृदुतक की कोशिकाओं में हरित लवक पाया जाता है उसे क्या कहते हैं? ठीक है, जिस मृदुतक के कोशिकाओं में हरित लवक पाया जाता है उसे क्या कहते हैं? दृढ़ उत्तक, कॉलन, क्लोरेनकाइमा, पर्णहरित या स्थूलकोण उत्तक। ठीक है, क्या क्या ऑप्शन है? दृढ़ उत्तक, कॉलेन, क्लोरेनकाइमा, पर्णहरित या स्थूलकोण उत्तक। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा क्लोरेनकाइमा। ठीक है, क्लोरेनकाइमा इसका राइट आंसर होगा। Option number question number thirty five, मूंगफली और बादाम के छिलके में क्या पाया जाता है? मूंगफली और बादाम के छिलके में क्या पाया जाता है? हरित लवक पाया जाता है, अंतः कोशिकीय, सॉरी यहाँ पर है हरित लवक, हरित लवक पाया जाता है, अंतरकोशिकीय स्थान पाया जाता है, स्थान या स्क्लेरेन स्क्लेरिड्स पाया जाता है या चालनी उत्तक पाया जाता है। चालनी पट्ट है, ठीक है, थोड़ा दिख नहीं रहा है, चालनी पट्ट है। क्वेश्चन फिर से पढ़ लेते हैं। मूंगफली और बादाम के छिलके में क्या पाया जाता है? तो हरित लवक, आंतरकोशिकीय स्थान, स्क्लेरिड्स पाया जाता है या चालनी पट्ट पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा हरित लवक, ठीक है, मूंगफली और बादाम के छिलके में हरित लवक पाया जाता है। Question number thirty six, thirty six बोल रहा है मृदु उत्तक एक प्रकार का सरल उत्तक है, जटिल उत्तक है, विभज्योतक उत्तक है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो थर्टी सिक्स का सही आंसर होगा जटिल उत्तक, ठीक है, क्या होगा? जटिल उत्तक। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, संवेदना या चालन शरीर के एक भाग से दूसरे भाग में होता है क्या? पेशी में, तंत्रिका उत्तक में, संयोजी उत्तक में या एपिथेलियमी उत्तक में। संवेदना का चालन, चालन यानी कि मोमेंट, ट्रांसफर होना, वो शरीर के एक भाग से दूसरे भाग में होता है किसके जरिए? पेशी उत्तक या फिर तंत्रिका उत्तक, संयोजी उत्तक या फिर एपिथेलियमी उत्तक। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा तंत्रिका उत्तक। तंत्रिका उत्तक से ही सेंस एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर होता है। Next question thirty eight, question number thirty eight है, किस प्रकार के ऊतकों की क्रियाशीलता के कारण पौधे में वार्षिक वलय बनते हैं? वार्षिक वलय, ठीक है, किन ऊतकों की क्रियाशीलता के कारण बनते हैं? संवहन ऊतक, पार्श्व विभज्योतक ऊतक या फिर शीर्षस्थ विभज्योतक या दृढ़ ऊतक। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए पार्श्व विभज्योतक ऊतक के कारण, ठीक है, पौधे में वार्षिक वलय बनते हैं। और इसी वार्षिक वलय के से हम लोग पता कर सकते हैं कि पौधे का, उस पेड़ का एज कितना है या फिर उस समय कितनी सेंटीग्रेड वर्षा हुई थी। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन क्या है कि विभज्योतक विभाजन की क्षमता होती है। विभाजन की क्षमता किसमें होती है? विभज्योतक कोशिकाओं में या फिर स्थायी कोशिकाओं में या फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का सी नंबर है स्रावी कोशिकाओं में या इनमें से सभी, ठीक है, विभज्योतक कोशिका, स्थायी कोशिका, स्रावी कोशिका या सभी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा विभाजन की क्षमता विभज्योतक कोशिका में होती है, ठीक है, विभाजन की कोशिका विभज्योतक ऊतक में होती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, तो लिगामेंट का निर्माण करता है, लिगामेंट का निर्माण कौन करता है? एपिथेलियमी ऊतक, पीला तंतुमय ऊतक, सफेद तंतुमय ऊतक या जालवत संयोजी ऊतक। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होने वाला है पीला तंतुमय ऊतक। ऑप्शन नंबर बी जो होगा इसका सही आंसर होगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। Thank you.